हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं class 10 maths NCERT का चैप्टर नंबर 4 एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट पार्ट। चलिए सॉल्व करते हैं। इसमें हमसे बोला है कि हमें रूट्स फाइंड करने हैं quadratic इक्वेशन के फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू। तो अब देखिए फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू कैसे फाइंड करते हैं। इसमें फर्स्ट पार्ट में हमें गिवन है x square minus 3x minus 10 is equal to में 0। अब हमें फैक्टराइजेशन मेथड ऐसे सॉल्व करना होता है। अब ये हमारा जैसे कि मिडिल टर्म जो दे रखी है 3x दे रखी है, तो हमें फैक्टराइजेशन ऐसे फैक्टर करने हैं इसके कि ऐड करने पर या सब्ट्रैक्ट करने पर हमारा 3x आए एंड मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या है 10 आए। चलिए फाइंड करते हैं इसके फैक्टर्स कैसे होंगे। तो 10 के हम पहले फैक्टर निकाल लेंगे साइड में, 2 से 5 टाइम्स, 5 से 1 टाइम्स, तो 5 और 2 क्या हो गए इसके फैक्टर हो गए। तो अब हमें इनको ऐसे सेट करना है कि ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर हमारे 3x बन जाए एंड मल्टीप्लाई करने पर क्या बन जाए 10 बन जाए। तो x square minus कैसे कर सकते हैं हम इसे, तो हमें लेके आना है माइनस का 3x। तो माइनस का 3x कैसे आ सकता है, हम ऐसे लिख सकते हैं प्लस का 2x minus 5x। तो अब देखिए मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का 10 हो जाएगा और जब हम इसको ऐड करेंगे तो माइनस का 3x बनेगा। तो अब देखिए कर दीजिए बस यहाँ से सॉल्व। अब क्या है हो गया ये इक्वल टू में 0, तो x common आ जाएगा यहाँ से, तो x plus 2 minus 5 common आ गया यहाँ से और माइनस कॉमन आ गया, तो अंदर क्या बचा है x plus 2 equal to 0। अब x plus 2 x plus 2 दोनों कॉमन है तो हम यहाँ से इनको क्या कर लेंगे सेपरेट कर लेंगे, x minus 5 equal to 0। अब क्या करना है रूट्स फाइंड करने के लिए, अब हम इनको 0 के इक्वल इक्वेट कर देंगे। चलिए देखते हैं कैसे करते हैं। X plus 2 equal to 0 and x minus 5 equal to 0। तो x is equal to क्या आ गया हमारे पास -2 पहला root and x is equal to आ गया हमारे पास 5। ये होगा इसके दो रूट। तो यहाँ होता है इसका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट। अब चलिए देखते हैं सेकंड पार्ट। अब सेकंड पार्ट में हमसे कह रहा है इसमें भी हमें सिमिलरली रूट्स फाइंड करने हैं फर्स्ट पार्ट की तरह। अब देखिए 2x square plus x minus 6। अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो भी हमारी यहाँ पर वैल्यू दे रखी होती है उसके फैक्टर करते हैं। तो करेंगे फैक्टर 6 के कैसे होंगे, 2 से 3 एंड 3 से 1, तो 3 और 2 के आ गए इसके फैक्टर आ गए। अब हमें ऐसे इसके ऐसा रिजल्ट लेकर आना है कि हमारा ऐड करने पर या सब्ट्रैक्ट करने पर यहाँ पर x आ जाए एंड मल्टीप्लाई करने पर हमारा 6 आ जाए। तो चलिए देखते हैं 2x square plus कैसे कर सकते हैं हम इसको, 6। यहाँ पर हमारी एक छोटी सी ये हो चुकी है मिस्टेक, तो यहाँ पर ये 6 है और ये यहाँ पर अगर हमारा सिंपल एक्स स्क्वायर होता तो हम खाली 6 लेते, लेकिन यहाँ पर हमारा 2 भी है तो इनका और इनका मल्टीप्लाई करके फैक्टर फाइंड करते हैं हम। तो यहाँ पर क्या आएगा, 12 आएगा। तो 2 6 12, 2 से 3 टाइम्स एंड 3 से 1 टाइम्स। तो हमारे इसके क्या क्या आ गए हमारे फैक्टर 2, 2 एंड 3। अब हमें इनको ऐसे सेट करना है कि हमारा ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर हमारा x आए एंड मल्टीप्लाई करने पर 6। तो 2 2 जा 4 एंड 3, 4 माइनस 3 कितना हो जाएगा, x हो जाएगा, एंड 4 इंटू 3 कितना आ जाएगा, 12। तो 6 इंटू 2 कितना बनना है यहाँ पर 12। तो हमारा ये पॉसिबल हो सकता है। देखिए कैसे, 4x minus 3x minus 6 equal to 0। अब आगे करते हैं, यहाँ से हमारा क्या आएगा, 2x common आ जाएगा, तो x plus 2 minus 3 x plus 2 equal to क्या हो गया, 0। तो अब यहाँ से x plus 2 x plus 2 क्या आ गया कॉमन, तो x plus 2 हमारा यहाँ से आ गया और 2x minus 3 equal to 0। अब करना क्या है, हमें 0 के इक्वल जो है इक्वेट कर देने हैं, फिर हमारे दोनों रूट्स जो है फाइंड हो जाएंगे। तो x plus 2 equal to 0 and 2x minus 3 equal to 0। तो x is equal to कितना आ गया, -2, एंड ये आ गया हमारा 2x is equal to 3 and x is equal to क्या आ गया, 3/2। तो यहाँ पर इसके दोनों रूट्स फाइंड हो गए। अब चलिए देखते हैं थर्ड पार्ट। अब देखिए थर्ड पार्ट में हमसे क्या कह रहा है, under root 2 x square plus में 7x plus में 5 under root 2 is equal to 0। इसके भी सिमिलर रूट फाइंड करने हैं। तो अब देखिए इन दोनों की सबसे पहले मल्टीप्लाई करिए, 5 under root 2 into under root 2, तो 5 under root 2 into under root 2, ये हमारा किस चीज़ के इक्वल आ रहा है, under root 2 into under root 2 क्या हो जाएगा, वो हमारा 2 के इक्वल हो जाएगा। तो 5 into 2 is equal to 10। तो अब देखिए 10 के कर लीजिए फैक्टर, 10 के 2 से 5 टाइम्स एंड 5 से 1, तो 5 और 2 क्या आ रहा है हमारे फैक्टर। अब हमें इनको ऐसे सेट करना है कि ऐड या सेपरेट करने पर हमारा 7x आए एंड मल्टीप्लाई करने पर हमारा ये आ जाए, किस चीज़ के इक्वल, 10 के इक्वल। तो अब देखिए तो under root 2 x square plus 5 plus 2 7 हो जाएगा एंड मल्टीप्लाई करेंगे तब भी 10 आ जाएगा। तो सिंपल इसके बन गया फैक्टर। तो इसको लिखेंगे हम 2x plus 5x plus 5 under root 2 equal to 0। तो यहाँ से under root 2x and 2x। अब यहाँ से बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो है कॉमन लेने में प्रॉब्लम होती है, तो सिंपल इसको ऐसे लिख लीजिए, under root 2 x square plus 2x को कैसे लिख सकते हैं, 2 को कैसे लिख सकते हैं, sorry, under root 2 into under root 2 multiply में x। आप आसानी से कॉमन ले सकते हैं, 5x plus 5 under root 2, ये हमारा अलग है यहाँ से, तो अब देखिए इक्वल टू 0, तो अंडर रूट 2 यहाँ से अंडर रूट 2 एक्स क्या आ गया, कॉमन आ गया, तो यहाँ बचा x plus under root 2। Similarly यहाँ पर 5 कॉमन आ गया, 5 और अंदर क्या बचा x plus under root 2 common is equal to 0। तो x plus under root 2 और x plus under root 2 यहाँ क्या आ रहा है हमारे कॉमन, और under root 2 x plus 5 यहाँ से आ गया इक्वल टू में 0। अब इनको क्या करना है हमें, 0 के इक्वल इक्वेट कर दो, 0 के इक्वल, फिर हमारे रूट्स जो है वो दोनों फाइंड हो जाएंगे। तो x plus under root 2 equal to में 0, तो x is equal to में क्या आ गया माइनस अंडर रूट 2, और दूसरा आ गया हमारे पास under root 2 x plus 5 equal to में 0, तो x is equal to में कितना आ गया माइनस का 5 बाय अंडर रूट 2। यहाँ पर भी हमारा दोनों रूट जो हैं क्लियर हो चुके हैं। अब हम इसके बाद सॉल्व करेंगे इसका फोर्थ पार्ट। चलिए इसका फोर्थ पार्ट देखते हैं। तो इसमें क्या गिवन है, 2x² minus x plus 1/8 equal to 0। तो अब इसके आगे क्या करेंगे, देखिए इसको हम सिंपली 8 जो है 1/8, अब यहाँ से प्रॉब्लम होगी इसके रूट्स फाइंड करने में। तो 8 की क्या करेंगे हम, यहाँ हम सिंपल पहले इसको ऐसे लिखेंगे, अब इनके नीचे डिनोमिनेटर में 1 मान लेंगे, फिर क्या करेंगे हम इनका एलसीएम ले लेंगे, फिर आसानी से क्या होगा हमारा ये रूट्स फाइंड हो जाएंगे। तो 8 आ गया, तो 8 2 16 x square minus 1 divide by 8, मतलब सॉरी 8 बाय 1, तो हमारा क्या आ गया 8 आ गया। 8 इंटू एक्स करेंगे तो क्या आएगा 8x plus 8 को 8 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा 1, 1 इंटू 1 1 इक्वल टू में 0। तो ये क्या आ गया 16x² minus 8x plus 1। अब क्या करते हैं हम इनकी और इनकी मल्टीप्लाई करते हैं, तो 1 इंटू 16 कितना आएगा, वो 16 के इक्वल ही आएगा। तो अब हम 16 के क्या करेंगे, फैक्टर फाइंड करेंगे, 1 इंटू 16 is equal to में 16। तो 16 के फैक्टर देखिए, 2 8 जा 16, 2 4 जा 8, 2 2 जा 4 एंड 2 से 1 टाइम। तो इसके फैक्टर आ गए हमारे 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2। तो अब देखिए क्या करेंगे, और हमें कैसे फैक्टर करने होते हैं, ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर हमारा मिडिल टर्म आ जाए एंड मल्टीप्लाई करने पर लास्ट टर्म आ जाए। तो अब देखिए कैसे करेंगे, तो ये हो गया हमारे पास 2 into 2 4 and 2 into 2 4, 4 और 4 को हम ऐड करेंगे तो 8 बन जाएगा एंड मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा 16। तो 16x square. अब 4 और 4 को 8 ऐड करेंगे तो 8 तो बनेगा, लेकिन हमें पॉजिटिव में बनेगा, हमें चाहिए नेगेटिव में। तो हम क्या करेंगे, -4 लेंगे, -4x -4x। अब इनका मल्टीप्लाई भी करेंगे तो +16 आएगा जो कि हमें चाहिए। यहाँ 16 नहीं लिखेंगे, 1 आएगा, is equal to 0। ये अलग है, यहाँ पर मैं लाइन खींच देता हूँ। तो यहाँ से क्या आएगा हमारे पास, 4x common आ जाएगा, तो अंदर क्या बचा 4x minus 1 minus, यहाँ से 1 कॉमन आ जाएगा, अंदर कुछ नहीं है तो 4x minus 1। तो यहाँ से माइनस का 1 कॉमन आ गया, तो अंदर क्या बचा 4x minus 1 equal to 0। तो आप देखिए यहाँ से भी 4x minus 1, यहाँ से भी 4x minus 1, तो ले लीजिए कॉमन, और यहाँ से भी क्या आ गया 4x minus 1 equal to 0। तो एक चीज़ अगर आप नोटिस करें तो ये हमारा 4x minus 1 and 4x minus 1, ये क्या बन गया 4x minus 1 का होल स्क्वायर। चलिए अब इसके इक्वेट कर देते हैं 0 के इक्वल। तो 4x minus 1 equal to 0, तो x is equal to कितना आ जाएगा 1/4। सिमिलरली यहाँ पर भी 4x minus 1 equal to 0, तो x is equal to 1/4। तो यहाँ होता है ये वाला पार्ट कंप्लीट। चलिए अब हम अगली वीडियो में देखेंगे इसका फिफ्थ पार्ट। चलिए अब हम इसका फिफ्थ पार्ट देखते हैं। इसमें क्या गिवन है हमें, 100 x square minus 20x plus 1 equal to 0। तो हम क्या करते हैं, इस वाली टर्म का एंड इस वाली टर्म का पहले मल्टीप्लाई करते हैं। तो 1 इंटू 100 कितना हो जाएगा, 100 के इक्वल आ जाएगा, सॉरी हाँ 0 नहीं 100। तो अब हम 100 के क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे। कैसे फैक्टर करेंगे कि ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर मिडिल टर्म आ जाए एंड मल्टीप्लाई करने पर ये वाली टर्म आ जाए। यहाँ जो है 1 इंटू 100 तो 100 आ जाए। तो 100 के करेंगे 2 से 50 एंड 2 से 25, 5 से 5 एंड 5 से 1 हो गया। अब देखिए यहाँ से मैं लाइन खींच देता हूँ, 100x square minus, अब हम इसके कैसे कर सकते हैं, 10 और 10 अगर हम इनको जोड़ेंगे तो 20 बनेगा, अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो 100 आ जाएगा। तो माइनस का 10 लेना पड़ेगा हमें, और माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो माइनस का 10x minus 10x, तो अब माइनस का 20x बन रहा है ऐड करने पर, अब मल्टीप्लाई करने पर क्या बन रहा है 100, तो प्लस का 1 इक्वल टू 0। तो 10x यहाँ से कॉमन आ गया, तो 10x minus 1 minus 1 common यहाँ से ले लिया, तो अंदर क्या बचा 10x minus 1 equal to 0। तो यहाँ से 10x minus 1 and 10x minus 1 common ले लीजिए, यहाँ से भी 10x minus 1 and 10x minus 1 equal to 0। अब क्या करेंगे, हम इनको इक्वेट कर देंगे 0 के इक्वल, तो 10x minus 1 equal to 0, तो x is equal to 1 by 10, एक रूट ये आ गया एंड सिमिलरली सेकंड को भी ऐसे ही कर देंगे, दोनों क्या आ गए इसके इक्वल रूट आ जाएंगे, तो x is equal to 1 by 10। तो यहाँ होता है इसका ये पार्ट भी कंप्लीट। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.